Hey everyone, welcome to the class guys. This is me Abhishek Sahu. आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं magnetic effect of electric current का quick revision in just one shot. इस वीडियो में हम इस चैप्टर के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर कर लेंगे। आपको इस चैप्टर का बढ़िया से एक ओवरव्यू मिल जाएगा। अगर आप इस चैप्टर के पीडीएफ नोट्स फॉर्म के पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं इसके वन शॉट नोट्स, तो आपको टेलीग्राम चैनल हमारा और आपका Abhishek Sahu sir physics join करना है। आप टेलीग्राम पे जाएंगे तो नाम से सर्च कर लेना और इस पे 75 के प्लस सब्सक्राइबर होंगे। इसी चैनल को आप जो है ज्वाइन करें, ये हमारा और आपका ऑफिशियल चैनल है। ओके, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में कि भाई Magnetic effect of current की शुरुआत कहां से हुई और ये क्या होता है। सबसे पहले हमें पढ़ना होगा ऑस्टेड एक्सपेरिमेंट क्या होता है। देखो सिंपल सी बात है, ऑस्टेड एक साइंटिस्ट थे जो कि अपने लैब में एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। उनके पास एक करंट कैरिंग कंडक्टर था, मतलब एक वायर था जिसमें करंट फ्लो हो रहा था। उन्होंने क्या देखा कि जैसे ही उन्होंने वायर में करंट फ्लो कराया तो देखा कि जो उसके साइड में जो मैग्नेटिक नीडल रखी हुई थी उसमें डिफ्लेक्शन होने लगा। हाँ, मतलब मैग्नेटिक नीडल हिली, उनका दिमाग भी हिल गया। बोला मैग्नेटिक नीडल में डिफ्लेक्शन तो जब होता है कि जब मैग्नेट आसपास हो, लेकिन मैग्नेट तो वहां पे थी नहीं, वहां पे मैग्नेट नहीं थी ना, तो फिर डिफ्लेक्शन कैसे हुआ? तो उन्होंने एक काम किया, बोला करंट को ऑफ करके देखा। तो जैसे उन्होंने करंट को ऑफ करा वैसे उन्होंने देखा कि इस नीडल में डिफ्लेक्शन भी ऑफ हो गया। इसका मतलब साफ है कि करंट से ही मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, है ना। उनने करंट की डायरेक्शन को रिवर्स करा तो देखा कि मैग्नेटिक फील्ड में जो डिफ्लेक्शन है वो भी रिवर्स हो गया। तो यहां से साफ साफ चीज क्लियर हो गई कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो मैग्नेट के अलावा भी कोई बनाता है। तो कौन बनाता है? तो यहां से समझ में आया कि जो इलेक्ट्रिक करंट है ये भी मैग्नेटिक फील्ड बना सकता है। तो इस चीज को अगर हम ध्यान से देखें तो एक्चुअल में जो इलेक्ट्रिक करंट है वो क्या है? वो Moving charges है। क्या है? Moving charges है। तो इलेक्ट्रिक करंट क्या है? Moving charges है। तो Moving charges भी बनाता है मैग्नेटिक फील्ड। तो बेसिकली जो Moving charges है that are the cause of magnetic field. Clear? लेकिन ऑस्टेड ने ये नहीं बताया कि भाई अगर करंट कहाँ फ्लो होगा तो डिफ्लेक्शन कहाँ होगा। तो इसके लिए एक सिंपल सा रूल है, या कहें कि जो बेसिक टर्म से ध्यान रख सकते हैं आप, जिसको हम बोलते हैं स्नो रूल। स्नो रूल ये कहता है, स्नो में आप ये देख रहे हो साउथ, नॉर्थ, ओवर और ये वेस्ट। तो स्नो रूल ये कहता है कि यदि आप इसको पढ़ेंगे, यदि किसी भी वायर में करंट फ्लो हो रहा है फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ, जैसे मान के चलो ये नीडल का साउथ है और ये नॉर्थ, और करंट साउथ टू नॉर्थ इस डायरेक्शन फ्लो हो रहा है and wire over the needle, और जो वायर है वो नीडल के ऊपर है, तो इस नीडल में डिफ्लेक्शन होगा टुवर्ड्स the, तो आप देख रहे हो यहाँ क्या लिखा है, north of needle will deflect towards the west. तो इसका जो इसका जो नॉर्थ पोल होगा ये वेस्ट की साइड डिफ्लेक्ट कर जाएगा। सिंपल सी बात मान के चलें कि लेफ्ट की साइड ये डिफ्लेक्ट कर जाएगा। क्लियर? और अगर अपोजिट डायरेक्शन में आएगा तो उसका जो नीडल, जो नॉर्थ पोल होगा ये बाहर की साइड आ जाएगा। ठीक है, इसको हम बोलते हैं स्नो रूल। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे magnetic field around a current carrying conductor. अब हमें ये पता है कि भाई कोई भी करंट कैरिंग वायर है या कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर है तो भाई ये मैग्नेटिक फील्ड तो बनाएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो इस मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, इस डायरेक्शन को हम बताते हैं राइट हैंड थंब रूल से। बहुत बेसिक सा रूल है।
राइट हैंड थंब रूल ये कहता है, जैसे मान के चलो ये आपके पास एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, तो करंट के डायरेक्शन में आपको अपने राइट हैंड का थंब रखना है और क्या करना है, और अपनी फिंगर्स को कर्ल करना है, फिंगर्स को कर्ल करना है, ठीक है। तो जिस डायरेक्शन में आपकी फिंगर्स का कर्ल होगा, मतलब फिंगर्स मुड़ेंगी, वो वही डायरेक्शन होती है मैग्नेटिक फील्ड की अराउंड ए कंडक्टर। तो आप ये देखो थंब जा रहा है ऊपर तो करंट है ऊपर, और मैग्नेटिक फील्ड लाइन की डायरेक्शन इस तरह घुमाव में है, तो मैग्नेटिक फील्ड भी इस कंडक्टर के इस तरीके से बन रही है। क्लियर है? चलिए ये बात समझ में आ जाएगी आपको। तो ये रूल होता है करंट कैरिंग कंडक्टर के कारण मैग्नेटिक फील्ड निकालने का। क्लियर? अच्छा एक और चीज, मैग्नेटिक फील्ड अगर बाहर की साइड है, आउटवर्ड मैग्नेटिक फील्ड है, तो हम इसको डॉट से दिखाते हैं, और अगर इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड है तो हम इसको क्रॉस से दिखाते हैं। तो जैसे मान के चलो कि यहां पर मुझे बताना है कि ये मेरे पास एक चलो कंडक्टर है, इसमें करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, इस डायरेक्शन में। तो अगर मैं देखूंगा कि राइट हैंड थंब रूल से चेक करूंगा तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर की साइड जाएंगी और यहां से मैग्नेटिक फील्ड लाइन बाहर की साइड निकलेंगी। तो मैं इसको कैसे दिखाया मैंने, ये इनवर्ड दिखाया जा रहा है और ये आउटवर्ड दिखाया जा रहा है, है ना। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। चलो चलिए नेक्स्ट में पढ़ना है बायो सावर्ट लॉ क्या होता है। देखिए बड़ी सिंपल सी बात है, बायो सावर्ट लॉ एक ऐसा लॉ है जो हमें करंट कैरिंग एलिमेंट की जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि ये मेरे पास एक वायर है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, ये ऑब्वियसली बात है मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, लेकिन इसकी मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी ये हम बायो सावर्ट लॉ से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मान के चलो, देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ कि यहाँ पर ना अगर हम पूरे वायर की मैग्नेटिक फील्ड एक बार में कैलकुलेट करना चाहे तो नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ से डिस्टेंस की कुछ और है, यहाँ से डिस्टेंस कुछ और है, यहाँ से डिस्टेंस कुछ और है, यहाँ से डिस्टेंस कुछ और है। इसलिए हम क्या करते हैं, छोटी सी एलिमेंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड निकालते हैं। लेट्स से वो छोटा सा एलिमेंट हमने कंसीडर करा डीएल, क्या डीएल, डीएल में करंट फ्लो रहा है आई, तो इस डीएल को मिल गई डायरेक्शन, तो हमने इसका नाम रख दिया आईडीएल वेक्टर। इस डीएल से थीटा एंगल पे हमने कहा कोई पॉइंट पी है और इस पॉइंट पी की जो लोकेशन है यहां से दैट इज आर वेक्टर, ठीक है। तो हमें इस पॉइंट पी पे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है और मैंने कहा कि हर पॉइंट की डिस्टेंस अलग अलग है, इसलिए हम एक छोटे से एलिमेंट डीएल के कारण निकालेंगे magnetic field, that magnetic field is dB. तो आप यहां पर देखें जो मैग्नेटिक फील्ड है बायो सावर्ट लॉ से, that is mu naught upon four pi IDL sine theta upon R square. यहाँ पे जो म्यू नॉट है ये परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस है। Mu naught upon four pi की वैल्यू होती है ten to minus seven tesla metre ampere inverse. यहां पर एक और चीज समझिए, अगर आप इस डायग्राम में देखेंगे तो आपको पक्का समझ में आएगा जो थीटा जो है ये एंगल है आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच का, ये बात आप ध्यान रखें। तो यहां पर ना हमें इसका बायो सावर्ट लॉ का जो वेक्टर फॉर्म है ये कई बार लिखने को पूछा जाता है। तो देखो एक्चुअल में dB is equal to क्या है, mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square होता है। यहां पे हमने समझा कि थीटा एंगल है आईडीएल और साइन थीटा के आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर बीच में, लेकिन यहाँ पे आर मिसिंग है, तो हमने क्या किया, आर लगा दिया ऊपर भी और आर लगा दिया नीचे, मतलब आर का इंटू दोनों साइड। ऐसा क्यों किया? क्योंकि देखो अगर हमें वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो इसका मतलब है कि या तो क्रॉस लगाना पड़ेगा या डॉट लगाना पड़ेगा। तो साइन थीटा हटाते हैं तो क्रॉस लगता है और कॉस थीटा हटाते हैं तो डॉट लगता है। तो यहाँ पर देखो जब हम यहाँ से साइन थीटा हटाएँगे तो क्रॉस लगेगा, लेकिन वो क्रॉस किस किस के बीच में लगेगा, वो क्रॉस लगेगा आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच में। अगर आर नहीं होता तो किसके बीच में लगाते, इसलिए आर का हमने इंटू करा। तो ये हो गया इसका वेक्टर फॉर्म। ये और ये काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि भाई मैग्नेटिक फील्ड जो है ये बायो सावर्ट लॉ की एक तरह से एप्लीकेशन हो गई। मैग्नेटिक फील्ड अगर हमारे पास कोई करंट कैरिंग कॉइल है, सर्कुलर कॉइल है, ठीक है, तो उसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड है सेंटर पे ये कितनी होगी ये हमें कैलकुलेट करनी है। तो देखो यहाँ पर आपको बता दें कि जैसे कि शायद मैंने इस पॉइंट, ठीक है, हमने इनवर्ड आउटवर्ड मैग्नेटिक फील्ड को डिस्कस कर लिया। तो अगर ये मेरे पास आ, कोई भी करंट कैरिंग कॉइल है इस तरीके से, ठीक है, अब इस इसमें करंट अगर इस डायरेक्शन फ्लो हो रहा है तो इसके कारण राइट हैंड थंब रूल से देखेंगे तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बनेगी अंदर की साइड। फिर ये करंट यहाँ पे आएगा, फिर भी देखेंगे थंब को नीचे रखेंगे तो करंट जो मैग्नेटिक फील्ड है वो अंदर की साइड ही आएगी, ठीक। अच्छा, अगर हम यहाँ पर एक छोटा सा लेंथ एलिमेंट कंसीडर करते हैं, यहाँ पे ये ये एक लेंथ एलिमेंट करते कंसीडर करते हैं, तो यहाँ से इसको बोला हमने आईडीएल वेक्टर और इसको हमने नाम दे दिया आर वेक्टर। तो यहाँ पे एंगल कितना बन रहा है 90 डिग्री, कितना बन रहा है 90। ऐसे ही यहाँ पे अगर हमने आईडीएल वेक्टर मान लिया और ये इसको हमने नाम दिया आर वेक्टर, तो ये एंगल कितना बन गया, ये एंगल ही बन गया 90 डिग्री। तो आपको समझना है कि यहाँ पर जो है ये जो मैग्नेटिक फील्ड बन रही है इसको हम नाम दे दिया डीबी, ये हो गया IDL sine theta upon R square. यहाँ पे साइन 90 हो गया, साइन 90 की वैल्यू 1 होती है, ये हमने पुट कर दिया। टोटल मैग्नेटिक फील्ड, क्या टोटल मैग्नेटिक फील्ड अगर हमें कैलकुलेट करनी है तो हमें इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो हमने इसका इंटीग्रेशन किया दोनों साइड, तो अगर हमने इसका इंटीग्रेशन करा तो बाकी सारी चीजें तो बाहर आ गई। बस हम चाहते हैं कि ये जो सभी डीएल हैं, एक ये वाला डीएल, एक ये वाला डीएल, यहाँ भी डीएल होगा, यहाँ भी डीएल होगा, तो सारे के सारे डीएल क्या हो जाए, एडअप हो जाए। तो सारे के सारे डीएल ऐड हो जाएँगे तो पूरी रिंग ही तो बन जाएगी, और रिंग की सरकमफेरेंस कितनी होगी, टू पाई आर. तो यहाँ से कैलकुलेशन वगैरह करने के बाद जो, जो निकल के आती है ना magnetic field, that is mu naught I upon two R, mu naught I upon two R, ठीक है। आर क्या है यहाँ पर, रेडियस ऑफ कॉइल। अगर यहाँ पे एन नंबर ऑफ टर्न्स है तो mu naught N I upon two R हो जाएगा, ठीक है, एन नंबर ऑफ टर्न्स अगर हैं तो। क्लियर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट देखो, अब ये बड़े बड़े से डेरिवेशन आपको यहाँ पर उनके फॉर्मूले डायरेक्ट याद रखने होते हैं, ठीक है, ये जरूरी है, इन पे से डायरेक्ट जो है न्यूमेरिकल पूछ लिया जाता है। तो अगर आपके पास एक बड़ा सा करंट कैरिंग कंडक्टर है, अब सुनो ये करंट कैरिंग कंडक्टर जो है ये यहाँ पे लॉन्ग लिखा है, लॉन्ग की जगह और क्या लिख सकते हैं, इनफाइनाइट, इनफाइनाइटली लॉन्ग, ठीक है। तो long straight conductor infinite long का मतलब क्या होता है कि जिसके दोनों एंड्स बहुत दूर हों। तो देखो यहाँ पर क्या है कि ये आपके पास एक बड़ा सा करंट कैरिंग कंडक्टर होगा, लेट से इसकी किसी भी डिस्टेंस पे हमने एक पॉइंट पी माना, इस पॉइंट पी पर हमें निकालनी है मैग्नेटिक फील्ड। ये मैग्नेटिक फील्ड मान के चलो अंदर की साइड है, ये इस साइड होगी तो बाहर की साइड हो जाएगी। तो हमें क्या करना है कि हमने यहाँ पर दो पॉइंट कंसिडर करें, लेट से ये इसके ऊपर वाले पॉइंट से एंगल बन रहा है यहाँ पे फाइव टू और नीचे वाले पॉइंट से एंगल बन रहा है फाइव वन।
क्लियर है? बस आप ये बात याद रखो। ठीक, सुनो, ये बात आप ध्यान रखेंगे तो अगर आपको इस तरह का लॉन्ग कंडक्टर का मैग्नेटिक फील्ड निकालनी हो तो उस मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला हो जाता है म्यू नॉट, ये डिस्टेंस जो है, ये डिस्टेंस है ए, ठीक, ए, तो mu naught I upon four pi A into sine phi one plus sine phi two. अगर कंडक्टर की लेंथ बहुत बड़ी है, मतलब इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर है, तो फाई वन की वैल्यू, अगर कंडक्टर की लेंथ बहुत बड़ी है तो फाई वन के लिए जो एंगल होगा और फाई टू के लिए जो एंगल होगा ये 90 डिग्री हो जाएगा। कितने डिग्री? 90 डिग्री। और 90 डिग्री होने से यहाँ पर देखो, हमेशा याद रखिए, कभी भी इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर होगा तो फाई वन फाई टू की वैल्यू 90 डिग्री आपको रखनी पड़ेगी। जब आप 90 डिग्री पुट करेंगे तो यहाँ पे जो एंगल साइन 90 प्लस साइन 90 इस तरह से निकालोगे ना, तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी that is mu naught I upon two pi A. सुनो, तो अगर क्वेश्चन में डायरेक्ट आपको इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर दिया और लॉन्ग कंडक्टर, तो आप डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगाएंगे, और अगर उसने एंगल देके रखें तो आप ये फॉर्मूला लगाएंगे, आप इसको ध्यान रखेंगे। तो स्ट्रेट कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड होती है that is given by this formula, और इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड होगी that is given by this formula. Clear है? आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट हमें समझना है कि अगर हमारे पास कोई मैग्नेटिक फील्ड है on the axis of circular coil, देखो अभी हमने कैलकुलेट करा था ये वाली स्लाइड पे कि सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड कितनी बन रही है। इसी तरीके से ये हमारे पास एक कॉइल है, एक रिंग है, ये इसकी एक्सिस है, करंट इसमें लेट से फ्लो हो रहा है इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी, ये मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन, मतलब जो है इस मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी होगी। तो हमने कहा कि भाई ये एंगल बन, ये जो है ना, ये है लेट से एक्स, ठीक है, और ये इसकी रेडियस हो गई, रेडियस हो गई इसकी ए, ठीक, और ये पर्टिकुलर पॉइंट से डिस्टेंस हो गई आर। तो मैग्नेटिक फील्ड होगी ना, ये डिस्टेंस पे 90 डिग्री बनाई, कितने डिग्री, 90 डिग्री। तो ये this is D B vector. और अगर हम यहाँ से देखें तो यहाँ भी ये जो इस पर 90 डिग्री बनेगा कुछ इस डायरेक्शन में। तो अगर हम इसको कंपोनेंट में ब्रेक करेंगे ना तो इसके दो कंपोनेंट होंगे, इसके दो कंपोनेंट होंगे, ठीक है। तो ये जो नेट मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, ये net magnetic field that will be in this direction, ठीक है। वो सॉल्व करने का अलग प्रोसीजर है। तो आपको ये समझना है कि यहाँ पर जो, जो मैग्नेटिक फील्ड होगी उसकी वैल्यू कितनी होने वाली है, उसका फॉर्मूला कितना होने वाला है, तो आप इस चीज को समझ लें एक बार। ये डिस्टेंस है आर, आप ध्यान रखेंगे B is equal to mu naught I into A square, A क्या है, रेडियस का square, upon two A square plus square की पावर थ्री बाई टू। ये मैग्नेटिक फील्ड आप याद रखें। अगर ये जो रेडियस है, अगर ये रेडियस बहुत बड़ी हो जाती है, radius is much greater than distance on axis, distance on axis, अगर एक्सिस पर जो डिस्टेंस एक्स अगर ये रेडियस से बहुत बड़ी है तो हम एक्स को नेग्लेक्ट कर देते हैं, और यहाँ से एक्स को नेग्लेक्ट करेंगे तो ए स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू बचेगा, यहाँ से ये ऐसे हो जाएगा, और सॉल्व करने के बाद आएगा mu naught I upon two A. अगर हम ए और आर, अगर ए रेडियस है तो आपका जो है इस तरीके से जो हमने निकाला था वही निकल के आ जाएगा। क्लियर है?
आगे बढ़ जाएं तो ये फॉर्मूला आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है magnetic field on the axis of a. देखिए जरा, तो अभी हमें पढ़ना है एम्पियर सर्किटल लॉ। देखो जैसे आपने फर्स्ट चैप्टर में गॉस थ्योरम पढ़ी थी, तो गॉस लॉ में हमने पढ़ा था E vector dot D S vector is equal to one upon epsilon naught times the charge enclosed, charge enclosed inside the surface. देखो ये है इलेक्ट्रिक फ्लक्स, क्या है इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ठीक, is equal to one by epsilon naught times the net charge enclosed inside the surface. देखो क्या होता है कि जैसे गॉस थ्योरम में जो रिस्पेक्ट इसकी है ना, ठीक, वैसा ही एम्पियर सर्किटल लॉ होता है। जैसे आप गॉस थ्योरम की हेल्प से भी इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हैं ना, वैसे ही आप मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हैं एम्पियर सर्किटल लॉ से। देखो जैसे आप ये जानते हैं कि जैसे एक ये चार्ज है, अब ये चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड बना रहा है, तो अगर इसकी कैलकुलेशन करनी है तो इसके अराउंड एक गॉसियन सरफेस आपको बनानी होती थी। अब गॉसियन सरफेस ये आपकी थ्री डी होती है, थ्री डायमेंशन, ताकि चार्ज चारों ओर से कवर हो जाए। लेकिन यहाँ पे क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है ना ये थ्री डायमेंशनल होती है, है जैसे एक पॉइंट चार्ज है तो आगे भी बन रही है, पीछे भी बन रही है, ऊपर नीचे, मतलब चारों ओर ये पूरा चार्ज थ्री डायमेंशनल होती है। लेकिन जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, जैसे करंट कैरिंग कंडक्टर, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे बनेगी, एक एक टू डायमेंशन में बनेगी ना, टू डी प्लेन में। तो इसको कवर करने के लिए आपको एक क्लोज सरफेस की जरूरत नहीं होती है, एक सिंपल सा एक लूप आप बना लेंगे तो उस लूप से भी ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन कवर हो जाएगी, और उस लूप को हम बोलते हैं एम्पीरियन लूप। जैसे ये गॉसियन सरफेस है, तो इस लूप को हम बोलते हैं एम्पीरियन लूप, ठीक। तो जो एम्पियर सर्किटल लॉ है ये हमसे कहता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड है, जैसे आप ये इसको पढ़ो, लाइन ये है डीएल वेक्टर मतलब लाइन, ये इंटीग्रेशन लाइन, तो line integral of magnetic field, इसको क्या पढ़ेंगे, line integral of magnetic field is equal to is equal to mu naught times the net current passing through the loop. देखो एम्पियर सर्किटल लॉ क्या कह रहा है, इसका यूज क्या है, हम इससे मैग्नेटिक फील्ड की कैलकुलेट मतलब हम निकाल सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड कितनी बन रही है किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर के कारण, ठीक है। और ये कहता क्या है कि जो हमने एम्पियन लूप कंसीडर कराया उस एम्पियन लूप से जो भी करंट पास होता है, नेट करंट पास होता है, उसका म्यू नॉट टाइम्स जो है उससे हम मैग्नेटिक फील्ड की कैलकुलेशन कर सकते हैं, that mu naught. तो हम इसको पढ़ते हैं line integral of magnetic field is equal to mu naught times the net current passing through the loop. Clear है। तो देखो यहां पर मान के चलो कि ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन बन रही है इस डायरेक्शन में, और यहाँ पर ये येलो लाइन से है हमारा एम्पीरियन लूप है। तो अगर हम इस पे डीएल वेक्टर कंसीडर करेंगे तो देखो डीएल हो गया यहाँ पे कुछ इस तरीके से, डीएल वेक्टर डायरेक्शन हो गई ये इस तरह से, ठीक है, आईडीएल वेक्टर, ठीक ना। और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन भी सेम होगी टेंजेंशियल, ठीक। तो यहाँ पर जो थीटा होगा that is zero. तो अगर हम यहाँ से इसको ओपन करेंगे तो ये बन जाता है, ये बन जाता है B D L cos theta और म्यू नॉट आई। अब दे, देखना ध्यान से, मान के चलो इसके अंदर I current enclose हो रहा है, तो बी डी एल की जगह पे हम क्या रखेंगे अभी के लिए, D L, और यहाँ पे थीटा की वैल्यू क्या है, कॉस जीरो, तो cos zero is equal to mu naught I. चलिए तो बी डी एल की जगह डी एल, कॉस जीरो की वैल्यू वन, म्यू नॉट आई। ध्यान से देखना बी, अगर हम इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो आप यहाँ पर समझें कि ये इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, two pi into radius two pi r के बराबर, और ये म्यू नॉट आई। चलिए इसके बाद B is equal to mu naught upon two pi r और ये आई। अगर ये एक लॉन्ग कंडक्टर है तो लॉन्ग कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इतनी हमने निकाल दी, magnetic field of long straight conductor. ये हम इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हैं एम्पियर सर्किटल लॉ की हेल्प से, ठीक है। तो आपने यहाँ पर ये देखा भी था कि हमने इसकी हेल्प से ये देखो ये टू पाई इंटू यहाँ पे जो डिस्टेंस को ए माना है और वहां पे डिस्टेंस को हमने आर माना है, तो इस तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट, लेट से ये डिस्टेंस are है अगर, तो क्लियर है। चलिए तो अभी हम आगे बढ़ जाएंगे और एम्पियर सर्किटल लॉ का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला एक न्यूमेरिकल होता है, ये काफी फेमस न्यूमेरिकल है, बहुत पूछा जाता है, आप इस पर स्टार लगा के रखें। ये इसमें पूछा जा रहा है कि अगर आपके पास एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, ठीक है, वैसे तो कंडक्टर हम एक सिंपल लाइन से दिखा देते हैं, लेकिन यहाँ पर अलग तरीके से दिखाया जा रहा है, क्यों? क्योंकि आप पढ़ेंगे तो अपने आप समझ में आएगा। देखो तो यहाँ पर एक करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसकी रेडियस ए है और आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, इससे ए बाय टू बाहर और A by two, A by two अंदर। तो देखो जहां पे आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालनी होती है ना, हमेशा वहां पर एक एम्पीरियन लूप कंसीडर करते हैं। तो जैसे अगर आपको इस पॉइंट से मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो आप यहाँ पर एक एम्पीरियन लूप कंसीडर करें, ठीक है। तो बस देखो, और अगर आपको यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो आप एक एम्पीरियन लूप यहाँ कंसीडर करें। तो देखो यहाँ पर क्या दिया जा रहा है कि पूरे वायर से करंट फ्लो हो रहा है आई, तो आप ये समझते हैं कि आपको इस वायर के ए बाई टू डिस्टेंस बाहर भी मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है और ए बाई टू डिस्टेंस अंदर भी मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। तो देखो इसके लिए बड़ी सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी बात क्या है कि जब आप बाहर रेडियस की बात करते हैं तो ये रेडियस क्या है, यहां से लेकर यहां तक रेडियस है ए और यहां तक की रेडियस क्या है ए बाय टू हो जाएगी। तो ये ओवरऑल जो रेडियस हो गई वो कितनी हो गई, three by three A by two. तो सिंपल आप यहाँ पर ये ऐसी जो है सॉल्व करेंगे इसको, बस यहाँ पर radius two pi into R होता है, तो रेडियस की जगह आपने three A by two put कर दिया, तो बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड निकल के that is mu naught I upon three pi A. Clear now. अब अगर आपको अंदर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है यहाँ पे इस जगह पे, तो समझिए जरा, तो इस जगह पे देखो इस पूरे वायर में करंट, इस पूरे एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, पूरे area of cross section current flow हो रहा है आई। तो ऐसा थोड़ी ना है कि भाई इतनी सी जगह में भी करंट I फ्लो हो रहा है, भाई ऑब्वियसली बात है कम फ्लो हो रहा है ना। देखो पाई आई ए स्क्वायर में, मतलब पाई इंटू रेडियस का स्क्वायर में करंट फ्लो हो रहा है आई, तो एक यूनिट में करंट फ्लो हो जाएगा इतना। तो अगर हम बात करें तो पाई इंटू रेडियस का स्क्वायर हम करते हैं, तो पाई एक यूनिट में इतना करंट फ्लो हो रहा है। देखो आप समझिए बात को कि इस पूरे एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन में जो कि है पाई ए स्क्वायर, इसमें करंट फ्लो हो रहा है कितना, आई हो रहा है, तो एक यूनिट में कितना करंट फ्लो होगा, I upon pi A square, ठीक है। इसके बाद समझिए, इसके बाद तो एक यूनिट में इतना करंट फ्लो हो रहा है, तो अगर हम बात करें पाई ए स्क्वायर बाय फोर में कितना करंट फ्लो होगा, तो हमने इसका इंटू कर दिया, और यहाँ से पाई ए स्क्वायर बाय फोर की, देखो पाई ए स्क्वायर बाय फोर का इंटू यहाँ पे किया, पाई स्क्वायर बाय फोर का इंटू हमने यहाँ पे किया, तो यहाँ से हमें करंट मिल गया आई बाय फोर। तो पाई ए स्क्वायर में कितना करंट फ्लो होगा, आई बाय फोर, क्लियर है। तो ये आई एनक्लोज इस बार हम लेंगे, that will be I by four. बस इस बात को आप ध्यान रखें। और यहाँ पर जो आई की वैल्यू उसकी जगह क्या पुट करें, आई बाय फोर, और यहाँ पे जो रेडियस है उसकी जगह पुट करें ए बाय टू, और इसको कैलकुलेशन करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। तो इनसाइड जो होगी मैग्नेटिक फील्ड वो इतनी है, तो आउटसाइड इनसाइड का रेशियो निकालेंगे तो इतना हो जाएगा। अगर हम बात करें यहाँ पे करंट कितना है, तो भाई यहाँ पे तो करंट चाहे अगर ये अपने पास एक लूप है, ठीक, तो भले ही आप इतना जो है कंसीडर करो, जो है ये कंडक्टर है अपने पास, तो कंडक्टर के बाहर चाहे आप कितना भी कंसीडर करो, करंट तो आई ही रहने वाला है ना इसके अंदर एनक्लोज, लेकिन ये वाले केस में जो करंट है वो कम था, इसलिए हमने इसको कैलकुलेट करा, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान देंगे। चलिए नेक्स्ट में पढ़ना है सोलेनॉइड। तो देखो आप समझते हैं सोलेनॉइड क्या होता है, सिंपल सी बात है। सोलेनॉइड एक स्प्रिंग, आपने देखिए भाई स्प्रिंग की तरह से हम बोल सकते हैं कि भाई एक ऐसा आ, जो है अरेंजमेंट है जिसमें कई सारे नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं जो कि एक दूसरे से बहुत चिपके चिपके होते हैं, ठीक है। और इसमें अगर करंट फ्लो होता है तो ये बनाता है मैग्नेटिक फील्ड, ठीक। और इसकी मैग्नेटिक फील्ड देखो, एक कॉइल है तो एक रिंग के कारण मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बनती है, ठीक। अगर इसके पास में एक और रिंग, एक रिंग के पास में एक और रिंग आ गई, ठीक, एक और रिंग आ गई, एक और रिंग आ गई, और इस तरह बहुत सारे रिंग हो गई, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होगी वो यहाँ से जाएगी और यहाँ से ऐसे निकलेगी, ठीक, यहाँ से जाएगी और यहाँ से ऐसे निकलेगी। तो ऐसा ही जो है इस सोलेनॉइड में हो रहा है। तो देखेंगे आप यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइन गई और यहाँ से निकल रही है। हमेशा याद रखिए मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होती हैं ये नॉर्थ पोल से बाहर निकलती हैं और साउथ पोल की ओर एंटर करती हैं, फिर साउथ से एंटर करेंगी और नॉर्थ में जाएंगी। यहाँ पे हमें कैसे पता पड़ेगा नॉर्थ कौन सा है साउथ कौन सा है, तो जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो होना उस डायरेक्शन में आप इसको ग्रिप करें, जिस जैसे करंट नीचे की साइड फ्लो हो रहा है तो आप अपने हाथ की जो उंगलियां हैं वो नीचे की साइड रखें, तो जिस डायरेक्शन में आपका थंब जाएगा उस डायरेक्शन में क्या होगा, आपका नॉर्थ पोल होगा, बाकी दूसरी जगह होगा साउथ पोल। तो सोलेनॉइड के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड होती है, याद रखिए वैसे तो आप ये देख रहे हैं कि बाहर इसके जो मैग्नेटिक फील्ड है ये बन रही है, लेकिन ये मैग्नेटिक फील्ड बहुत वीक होती है अंदर एक कंपैरिजन में, है ना, क्योंकि बाहर इसके पास एक बड़ा एरिया होता है फैलने के लिए पूरी स्पेस, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन के बीच में रिपल्जन भी होता है, है ना। तो हम ये देखते हैं कि भाई जो बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ है वो ऑलमोस्ट जीरो मानी जाती है। और मैग्नेटिक फील्ड जो सोलेनॉइड के अंदर होती है ये होती है म्यू नॉट एन आई। यहाँ पे आपको समझना है कि जो एन है, स्मॉल एन है, ये है number of turns per unit length, मतलब टर्न डेंसिटी। अगर हम कैपिटल एन की बात करेंगे तो ये हो जाएगा एन इंटू एल के बराबर। समझ में आ गई बात? तो ये होती है magnetic field inside solenoid. Clear? आगे बढ़ जाएंगे। अब देखो एक होता है टॉरॉइड। जैसे अगर हम इसी सोलेनॉइड को, इसी सोलेनॉइड को अगर हम जो है ये ऐसे ओपन है, अगर हम इसी सोलेनॉइड को इस चारों साइड से मिला दें, मतलब इसको दोनों एंड क्लोज कर देंगे तो बन जाएगा एक टॉरॉइड। तो टॉरॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है, ये आप ये देखेंगे कि ये, ये वाले पोर्शन में, इसको हम इंटीरियर, ये इनसाइड वाले पोर्शन में जो मैग्नेटिक फील्ड है ये बनेगी म्यू नॉट एन आई, क्योंकि है तो भाई सोलेनॉइड ही। जबकि चाहे हम बाहर की साइड वाले, मतलब चाहे हम इस साइड बात करें चाहे इस साइड बात करें, सब साइड जो मैग्नेटिक फील्ड होगी दैट विल बी जीरो। मतलब सोलेनॉइड टॉरॉइड की मैग्नेटिक फील्ड जो होती है वो सेम होती है, ठीक है, टॉरॉइड। चलिए देखिए अभी हमें पढ़ना है कि यदि कोई चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में मोशन कर रहा है या मैग्नेटिक फील्ड में है तो उस पर कितना फोर्स लगेगा। तो बड़ी सिंपल सी बात है, जैसे मान के चलो ये मैग्नेटिक फील्ड है और अगर ये चार्ज रेस्ट में है तो याद रखिए अगर चार्ज रेस्ट में है तो उस पर जो लगने वाला मैग्नेटिक फोर्स है ये हमेशा जीरो होगा। अगर चार्ज मोशन में है सिर्फ तभी उस पर फोर्स लगने वाला है। तो मैग्नेटिक फील्ड का जो वैल्यू है ये मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज पे डिपेंड करती है, चार्ज की वेलोसिटी पे डिपेंड करती है, मैग्नेटिक फील्ड की खुद की स्ट्रेंथ पे डिपेंड करती है और कितना एंगल बन रहा है magnetic field, magnetic field और वेलोसिटी के बीच में उस पर भी डिपेंड करती है। क्लियर है? तो इस तरह से अगर हम इन सभी फैक्टर को कंबाइन करेंगे तो हमें पता पड़ेगा कि जो मैग्नेटिक फोर्स है ये प्रोपोर्शनल है to the Q V B sine theta. अगर हम यहाँ से प्रोपोर्शनल साइन हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आएगा। ऐसा ही सिस्टम में हम इस कांस्टेंट की वैल्यू वन मानते हैं तो यहाँ पर जो मैग्नेटिक फोर्स आता है दैट इज मैग्नेटिक फोर्स जो आता है that is Q V B sine theta, Q V B sine theta. Clear है? यहाँ पर आपको समझना है कि अगर मुझे वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो साइन थीटा को मैं हटा दूंगा तो क्रॉस यहाँ पे लग जाएगा, तो F, F is equal to Q V vector cross B vector भी हो जाता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यदि कोई चार्ज मैग्नेटिक फील्ड के साथ में, मतलब पैरेलल डायरेक्शन में अगर चार्ज मोशन कर रहा है, पैरेलल या पैरेलल या एंटी पैरेलल, एंटी पैरेलल, तो ऐसे केस में जो मैग्नेटिक फोर्स है ये हो जाता है जीरो, क्योंकि पैरेलल में एंगल बनता है थीटा is equal to zero और एंटी पैरेलल में एंगल बनता है theta is equal to one eighty, sine one eighty और जीरो की वैल्यू, दोनों की वैल्यू होती है जीरो, तो फोर्स आ जाता है जीरो। तो चार्ज भले ही रेस्ट में हो या मोशन में हो, पैरेलल एंटी पैरेलल, दोनों ही केस में मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू जीरो आती है। चलिए तो अभी हम बात करेंगे फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल की। देखो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल का हम यूज करते हैं मैग्नेटिक फोर्स के डायरेक्शन बताने के लिए, जैसे कि अगर positive charge magnetic field में मोशन कर रहा है उसके डायरेक्शन अगर हमें बतानी है, या फिर हमें बताना है कि फोर्स जो होगा ऑन करंट कैरिंग कंडक्टर कितना लगेगा, तो फिर हमें जो है फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल का हम इस्तेमाल करते हैं। देखो तो अभी आपको समझना है कि फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में हमें अपने लेफ्ट हैंड की फोर फिंगर, मतलब पहली फिंगर, मिडिल फिंगर और थंब का यूज लेना होता है। फोर फिंगर बताती है मैग्नेटिक फील्ड कैपिटल बी की डायरेक्शन, मिडिल फिंगर बताती है करंट की डायरेक्शन, किसी भी कंडक्टर में अगर करंट फ्लो हो रहा है तो Otherwise velocity of positive charge बताएगी। ठीक, तो अगर हम मिडिल फिंगर और फोर फिंगर को सेट कर लेते हैं तो थंब जिस डायरेक्शन में जाएगा उसी डायरेक्शन में लगता है फोर्स ऑन चार्ज या force on current carrying conductor. मान के चलो मैं आपसे कहता हूं कि आ, मैं आपसे कहता हूं कि भाई मैग्नेटिक फील्ड जो है ये इस डायरेक्शन में है, मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है, इस डायरेक्शन में है, ठीक है। अब मान के चलो कि कोई चार्ज जो है, ये चार्ज की वेलोसिटी, ये चार्ज की वेलोसिटी अंदर की साइड है, तो आप ये देखेंगे कि अगर आप इस हिसाब से ये इस डायरेक्शन मिडिल फिंगर कर लो, मिडिल फिंगर, तो अगर आप इस हिसाब से चेक करें कोई चार्ज अंदर जा रहा है तो फोर्स कहाँ लगेगा, फोर्स पे लगेगा डाउनवर्ड, फोर्स कहाँ लगेगा, डाउनवर्ड, डाउनवर्ड फोर्स लगेगा। तो अगर कोई चार्ज अंदर की साइड जा रहा है तो नीचे की साइड घूमते हुए वह सर्कुलर मोशन करेगा, ठीक है। तो अब इस तरह से कैलकुलेट कर, कर सकते हैं। अच्छा, ये जो रूल है ये सिर्फ कभी तभी वैलिड है जब मैग्नेटिक फील्ड और थंब जो होगा ये परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा, मतलब म्यूचुअली परपेंडिकुलर वाले केस के लिए फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल वैलिड होता है। चलिए, अच्छा यहाँ पर आपको समझना है कि अगर कोई चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलरली एंटर कर रहा है तो वो चार्ज ना हमेशा सर्कुलर मोशन करेगा। कैसे मोशन करेगा, सर्कुलर मोशन। तो अगर कोई चार्ज सर्कुलर मोशन कर रहा है तो उसका मतलब है कि उस पर सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है। सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है तो वो कौन लगा रहा है, बोला मैग्नेटिक फोर्स लगा रहा है। तो पहली चीज हमेशा याद रखिए, मैंने क्या कहा, परपेंडिकुलर फील्ड में अगर एंटर करेगा तो फिर सर्कुलर मोशन करेगा, और सर्कुलर मोशन होगा तो सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा। सेंट्रीपिटल फोर्स कितना हो, Q V B, perpendicular field है तो साइन 90 हो जाएगा, तो क्यू वी बी बचा, otherwise Q B sine theta होता है। सेंट्रीपिटल फोर्स होता है M V square upon R. यहां से वी से ये we square cancel होगा तो यहाँ बचेगा M V upon Q B. तो अगर हम इसकी रेडियस को कैलकुलेट करना चाहते हैं, जो पाथ जो चार्ज कवर कर रहा है ड्यूरिंग इट्स सर्कुलर मोशन, इसकी रेडियस अगर हमें निकालनी है तो ये रेडियस होती है M V upon Q B, याद रखेंगे। अगर हम बात करें कि भाई ये टाइम पीरियड कितना है, इसको एक चक्कर लगाने में टाइम लग रहा है, तो टाइम पीरियड की हम बात करें तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब डिस्टेंस होती है एक साइकिल में टू पाई आर और स्पीड को हमने बोला है वी, तो आर की जगह हम M V upon Q B put करेंगे तो यहाँ से वी से we cancel हो जाएगा। तो आप टाइम पीरियड की बात करें तो ये हो जाएगा two pi M upon Q B. क्या हो जाएगा, two pi M upon Q B. Clear है इतनी बात, two pi M upon Q B. ये किसका फॉर्मूला हो गया, ये फॉर्मूला हो गया टाइम पीरियड का। ध्यान रखेंगे आप इसको, टाइम पीरियड का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। चलिए, अब ऐसा भी तो हो सकता है कि चार्ज जरूर थोड़ना है कि परपेंडिकुलर फील्ड में एंटर करे। हाँ, ऐसा भी तो हो सकता है कि चार्ज जो है ये किसी भी एंगल पे एंटर कर जाए, तो ऐसे केस में जो मोशन होगा ये हेलिकल मोशन होगा। फॉर एग्जाम्पल, ये अपने पास इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, ये इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है। अगर कोई चार्ज इसमें परपेंडिकुलर फील्ड में एंटर करता है इस तरीके से, तो क्या होता है, ये चार्ज हमेशा ऐसे चक्कर लगाता रहेगा, ऐसे चक्कर लगाता रहेगा, ठीक है, ठीक, ये अगर वेलोसिटी ऐसे है, लेकिन अगर वेलोसिटी इस तरीके, ये एंटर करा चार्ज ऐसे, तो ये चार्ज क्या करेगा, ये ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, मतलब ये हेलिकल मोशन करेगा। कैसा मोशन करेगा, helical motion. Sir helical motion क्यों? क्योंकि देखो ये जो वेलोसिटी है इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर और एक कंपोनेंट मैग्नेटिक फील्ड के ऐसे पैरेलल। समझिए बात को। तो आप यहाँ पे समझो एक कंपोनेंट मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल जा रहा है ना, तो लेट से अगर ये एंगल थीटा एंगल पे एंटर कर रहा है तो हमने इसको नाम दिया v cos theta और ये वाला कंपोनेंट हो गया v sin theta. तो जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा ये इसको गोल गोल घुमाएगा और जो v cos theta है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ये इस, इस चार्ज को आगे लेके जाएगा, इसलिए इसका मोशन कैसा हो रहा है, हेलिकल मोशन हो रहा है। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे टाइम पीरियड वगैरह कैलकुलेट करना चाहेंगे तो आसानी से कर लेंगे। देखो रेडियस का फॉर्मूला होता है M V upon Q B. Radius का मतलब सर्कुलर मोशन, और सर्कुलर मोशन के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल, we sine theta की v cos theta. देखो जरा सर्कुलर मोशन तो परपेंडिकुलर फील्ड कारण हो रहा है, वेलोसिटी कारण, तो ये v sine theta responsible. तो यहाँ से अपन निकाला टाइम रेडियस। टाइम पीरियड किसी पे डिपेंड नहीं करेगा क्योंकि अपन कैलकुलेट करेंगे तो v से v cancel हो जाएगा। पिच, अब पिच क्या होता है, आप ये समझे कि ये जो दो पॉइंट आप देख रहे हैं, ये जो डिस्टेंस है बिटवीन टू हेलिक्स, इसको आपने नाम दिया पिच। तो पिच एक्चुअल में क्या है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है स्पीड इनटू टाइम। तो स्पीड क्या है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मतलब horizontal velocity, v cos theta time का फॉर्मूला ये हो गया। तो पिच जो है हम इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। Clear, two pi M V cos theta upon Q B. Clear now. अभी हमें समझना है कि यदि कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर, जैसे कि ये कंडक्टर अगर मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है तो इस पर जो है मैग्नेटिक फोर्स लगेगा, और ये जो मैग्नेटिक फोर्स होता है अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो ये निकल के आता है F is equal to I L B sine theta, I L B sine theta. अगर जो मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर है तो ये हो जाता है I L B sine ninety, जो फोर्स निकल के आता है that is I L B. याद रखेंगे कोई भी जो आ, अगर कंडक्टर है ये मैग्नेटिक फील्ड में इस तरीके से रखा हुआ है तो जो फोर्स जो होता है इस पे that is I L B sine theta. ठीक है, चलिए ध्यान रखेंगे। अच्छा नेक्स्ट हमें यहाँ पे समझना है, तो जैसे मान के चलो ये मेरे पास एक कंडक्टर है जिसमें करंट फ्लो रहा है आई, और एक और मेरे पास कंडक्टर जिसमें करंट फ्लो रहा है आई, जैसे मान के चलो इसमें करंट फ्लो रहा है I one, इसमें करंट फ्लो रहा है आई टू, इन दोनों के बीच की सेपरेशन है यहाँ पर डिस्टेंस डी। ठीक, तो आप यहाँ पर निकालेंगे फोर्स पर यूनिट लेंथ। अगर आप force per unit length calculate करना चाहेंगे तो ये आता है टू, मतलब mu naught upon four pi two I one I two upon D. ये क्या है, फोर्स पर यूनिट लेंथ है। ठीक है, आप इसको ध्यान रखें, इसकी जो यूनिट होती है that is newton per metre. यहां पर अगर आप फोर्स की डायरेक्शन निकालेंगे तो ये जो डायरेक्शन होगी ये दोनों, ये आपकी अट्रैक्शन फोर्स। हमेशा याद रखें कि अगर करंट जो है सेम डायरेक्शन में होता है, करंट सेम डायरेक्शन में होता है तो फोर्स कैसा होता है, फोर्स होता है अट्रैक्टिव। ये आप कैसे निकालेंगे, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से। और अगर फोर्स अगर करंट, करंट अपोजिट डायरेक्शन में है, अपोजिट डायरेक्शन में अगर करंट है तो यहाँ पर जो फोर्स होगा ये फोर्स होगा रिपल्सिव। कैसा होगा, रिपल्सिव फोर्स होगा। क्लियर है, ध्यान रखेंगे आप इसको। ये होता है force between two parallel conductor. चलिए नेक्स्ट हम आ जाएंगे और यहाँ पे समझेंगे अगर हमारे पास कोई भी करंट कैरिंग कॉइल है, ठीक, और ये मैग्नेटिक फील्ड में रखी है, तो इस कॉइल पे लगता है टॉर्क, और ये टॉर्क होता है that is N I A B sine theta के बराबर। याद रखिए एन आई ए जो होता है that is magnetic dipole moment या सिंपल मैग्नेटिक मोमेंट, तो हम इसको लिखते हैं एम बी साइन थीटा। मैं इसको बार बार कह रहा हूं कि भाई ये जो टॉर्क है ना, इस टॉर्क की वैल्यू को आप याद रखेंगे। देखो सिंपल सी बात है कि इसमें ना इस साइड पे फोर्स लग रहा होगा लेट से नीचे, इस साइड पे फोर्स लग रहा होगा ऊपर, तो इसके कारण तो ये घूमेगी नहीं। मैंने एक रैंडम डायरेक्शन ले ली, नीचे ऊपर या ऊपर नीचे भी हो सकता है, तो ये जो क्यू आर और पी एस साइड के कारण ये नहीं घूमेगी, लेकिन इस पे फोर्स लगेगा अंदर, इस पे फोर्स लगेगा इस तरह से बाहर। तो हमने देखा कि भाई ये जो है ना इसके कारण ये इस पे टॉर्क लगेगा और ये घूमेगी। तो टॉर्क का फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स हमने निकाला कितना, I L B, और इन दोनों बीच की जो फोर्स की परपेंडिकुलर डिस्टेंस थी ये आ गई बी साइन थीटा, तो यहाँ से बन गया एल इंटू बी से बन गया एरिया, तो यहाँ पे ये एल इंटू बी से बन गया एरिया, तो I A B sine theta, अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स है तो N I A B sine theta, तो टॉर्क का जो फॉर्मूला बन गया that is tau is equal to M B sine theta. ये मैग्नेटिक मोमेंट होता है। तो ये, ये जो कॉन्सेप्ट है ना इसका यूज होता है गैल्वेनोमीटर में। अब आप समझते हैं गैल्वेनोमीटर क्या है। सर गैल्वेनोमीटर एक ऐसा डिवाइस है जो सर्किट के अंदर करंट की प्रेजेंस को डिटेक्ट करता है या बहुत छोटा सा करंट मेजर भी करता है। तो इस गैल्वेनोमीटर के अंदर क्या क्या होता है, गैल्वेनोमीटर के अंदर सबसे पहले ये होती है सॉफ्ट आयरन की एक core, soft iron core. Soft iron क्या होता है, सॉफ्ट आयरन एक फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस है, मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ को बढ़ा देता है, है ना। तो ये हमें समझना है। सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर होती है एक एल्यूमिनियम की फ्रेम। एल्यूमिनियम क्या होता है, एल्यूमिनियम की फ्रेम के ऊपर ये कॉइल वगैरह इसमें बंधी होती है। एल्यूमिनियम फ्रेम क्या होता है, एल्यूमिनियम एक मेटल है, तो इसके अंदर बन जाते हैं एडी करंट। एडी करंट बन जाते हैं तो जल्दी से जो कॉइल बार बार ऑसिलेट कर रही होती है ना, तो उसका जो ऑसिलेशन होता है ये रुक जाता है, मतलब वापस से ये जो कांटा जो होता है जल्दी से needle come to rest, needle come to rest, ठीक है। जैसे कोई भी चीज अपन मेजर करते हैं, अब ये कांटा बार बार हिलते ही रहेगा, हिलते ही रहेगा, हिलते रहेगा, तो इसको जल्दी से रोकना है, तो इसलिए एल्यूमिनियम फ्रेम का इस्तेमाल करा गया, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड चेंज होने से इसके अंदर एडी करंट बनेंगे, एडी करंट से डैम्पिंग होगी, डैम्पिंग से जो कांटा होगा जल्दी से रुक जाएगा, ठीक है। अभी क्या क्या बताया आपको कि सबसे पहले इसके अंदर क्या है, इसके अंदर होगी एक सॉफ्ट आयरन कोर, उसके ऊपर होगा एल्यूमिनियम की फ्रेम, उसके ऊपर जो है इस तरह से कॉइल बंदी होगी। कॉइल जब मैग्नेटिक फील्ड में होगी तो उस पर टॉर्क लगेगा, टॉर्क लगेगा तो घूमेगी, घूमेगी तो ये कांटा भी घूमेगा। अब एक्चुअल में इस पे लग रहा है, इस कॉइल पे लग रहा है टॉर्क, कॉइल पे लग रहा है टॉर्क, ठीक है। और ये जो स्प्रिंग आप देख रहे हैं, ये स्प्रिंग बनी होती है फॉस्फर ब्रॉन्ज की, फॉस्फर ब्रॉन्ज की कॉइल है, इस पे लग रहा है टॉर्क, ठीक, तो ये जो है घूमेगा। अब ये जो स्प्रिंग जो हमने यूज करी है, स्प्रिंग लगाती है इस पे एंटी टॉर्क। तो जब ये टॉर्क और एंटी टॉर्क बराबर हो जाती है तो ये जो कांटा है, ये जो नीडल है, ये अपनी जगह पर रुक जाएगी और जो रीडिंग है वो हम आराम आराम से ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप गैल्वेनोमीटर की जो है वर्किंग वगैरह लिख सकते हैं। अच्छा, मैं आपको बताऊं, टॉर्क का फॉर्मूला होता है एन आई ए बी और एंटी टॉर्क होता है के फाई, के यहाँ पे टॉर्जनल कांस्टेंट है। तो अगर आप यहाँ से आई अपॉन फाई की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगी के अपॉन एन ए बी। तो आई अपॉन फाई ये होती है current sensitivity, current sensitivity, sensitivity ध्यान रखना है। चलिए, तो ये समझ में आ जाएगा आपको, ठीक। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये टर्मिनल यहाँ से करंट आता है और यहाँ से करंट आउट हो जाता है। यहाँ पे क्या है भाई, ये कॉनकेव पोल है। कैसे पोल है? ये कॉनकेव पोल है। कॉनकेव पोल क्या करते हैं, ये रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं। रेडियल मैग्नेटिक फील्ड मतलब गोल गोल magnetic field. Radial magnetic field से क्या होता है, कॉइल पे लगता है मैक्सिमम टॉर्क, ठीक है। ये सारे पॉइंट आप अच्छे से जो है इनको नोट कर लेंगे। क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं। अब देखो, गैल्वेनोमीटर को हम अमीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और वोल्ट मीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो देखो गैल्वेनोमीटर में क्या है, बहुत ज़्यादा करंट नहीं जा सकता, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, लो रेजिस्टेंस वायर जिसको हम शंट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, शंट। हम इस शंट को यूज करते हैं, शंट के रेजिस्टेंस को हम कैपिटल एस बोलते हैं, ठीक। तो शंट कैसा है, एक लो रेजिस्टेंस वायर है। तो होता क्या है कि यहाँ पे हम इस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में जब करंट कर, कनेक्ट करते हैं तो थोड़ा सा करंट आई जी जाता है गैल्वेनोमीटर में, बाकी का बचा हुआ करंट आई माइनस आई जी जाता है शंट में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि अगर हम बात करें शंट की रेजिस्टेंस कितनी होना चाहिए अगर हम इसको कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखो ये दोनों ही पैरेलल में कनेक्ट हैं, तो पैरेलल में क्या होता है कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो सेम होता है, है ना। तो potential difference across galvanometer should be equal to potential difference across shunt. तो फॉर्मूला होता है current in galvanometer into galvanometer के resistance, current in shunt into shunt के रेजिस्टेंस। तो यहाँ से हम एस की वैल्यू निकालते हैं तो ये जो है हमारे पास आ जाती है I G into capital G upon I minus I G. तो अगर आप इतनी रेजिस्टेंस का शंट यूज करेंगे तो आपको आ, मिल जाएगी conversion of galvanometer into ammeter. तो मतलब आप इतने रेजिस्टेंस का वायर यूज करके आप गैल्वेनोमीटर को अमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ जाएंगे। अगर आप गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो क्या होता है कि क्योंकि वोल्ट मीटर की रेजिस्टेंस वेरी वेरी हाई होती है, तो वोल्ट मीटर को कन्वर्ट करने के, वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आप एक हाई रेजिस्टेंस वायर सीरीज में लगा देते हैं। तो क्योंकि इसकी जो रेजिस्टेंस है ओवरऑल सर्किट की ये बढ़ जाती है, तो इस, इस गैल्वेनोमीटर के अंदर ज़्यादा करंट नहीं आ पाता। अगर आपको वोल्टेज मेजर करना है इसमें तो क्या होगा भाई, देखो इसकी करंट इंटू इसके रेजिस्टेंस, इसके अंदर करंट इंटू इसके रेजिस्टेंस, तो भाई दोनों के अंदर सेम करंट फ्लो होगा, है ना, क्योंकि सीरीज में। तो I G into capital G plus I G into R. यहाँ से आप कैपिटल आर की वैल्यू निकालेंगे तो आपको पता पड़ जाएगा कि भाई इतनी रेजिस्टेंस आप यूज करेंगे सीरीज में तो आप इसको गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सभी इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और टॉपिक हो गए विद फॉर्मूला। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। Thank you so much guys, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इसके नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन करना है। कमेंट सेक्शन जरूर बताएं आप क्या सोचते हैं इस वीडियो के बारे में। Thank you guys.